हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करते हैं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे चार कैंडलस्टिक दिख रहा होगा और चारों कैंडलस्टिक का जो कलर है वो आपको यहाँ पे रेड दिख रहा है। तो क्या ये चारों कैंडलस्टिक हमें जहाँ पे भी दिखे, हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाना है? जी बिल्कुल नहीं। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि ये चारों कैंडलस्टिक का जो स्ट्रेंथ है, जो ताकत है, वो आपको अलग-अलग देखने को मिलेगा। इससे पहले भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया जिसमें मैंने इस तरह के बुलिश कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई किया और इस तरह के अगर आपको बुलिश कैंडलस्टिक दिख जाए तो उसके स्ट्रेंथ को आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे और सारे कैंडलस्टिक के बेसिस पे आप कैसे रिएक्ट करेंगे, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आज हम इन चारों रेड कैंडलस्टिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। इन चारों रेड कैंडलस्टिक हमें क्या बता रहा है, क्या चारों रेड कैंडलस्टिक हमें सेम कहानी कह रहा है। यहाँ पे चारों कैंडलस्टिक हमें अलग-अलग कहानी बता रहा है, चारों कैंडलस्टिक का स्ट्रेंथ अलग-अलग है। तो यहाँ पे मैं आपको लाइव एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। ये जो कैंडलस्टिक है इसको आप लायन ट्वीट कर सकते हैं, यानी शेर ट्वीट कर सकते हैं, किंग ऑफ bearish candlestick आप इसको बोल सकते हैं। उसके बाद ये जो है इसको आप एज ए टाइगर यानी बाघ के रूप में ट्वीट कर सकते हैं, इससे थोड़ा सा ये कमजोर है। इसको आप एज अ गीदड़ ट्वीट कर सकते हैं, यानी इसको आप गीदड़ की तरह ट्वीट कर सकते हैं। इस कैंडलस्टिक का सिंगल में कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, इसके साथ आइदर इनमें से कोई एक कैंडल आ जाए या फिर यही कैंडलस्टिक एक दो साथ में आए तभी इसका इंपॉर्टेंस, अदरवाइज ये सिंगल कहीं पे बना है तो इसका कोई मतलब नहीं है। अब चौथा कैंडलस्टिक है, ये आपका शांतिप्रिय कैंडलस्टिक है, जो कि बुल्स और बियर्स के बीच में जो फाइट होता है उसको न्यूट्रलाइज करने का काम करता है, यानी ये आपका सीज फायर का काम करता है। यानी यहाँ पे ये न्यूट्रल इंडिकेशन देता है, ना ही ये बायर साइड की तरफ जाता है, ना ही ये बियर साइड की तरफ यानी सेलर साइड की तरफ जाता है। तो ये आपका न्यूट्रल कैंडलस्टिक है। तो देख सकते हैं अलग-अलग कैंडलस्टिक अलग-अलग स्ट्रेंथ को डिनोट करता है। अब ये वाला कैंडलस्टिक आपको कहीं पे भी दिख जाए, चाहे मार्केट आपका पॉजिटिव मोमेंटम में हो या फिर निगेटिव मोमेंटम हो, ये कैंडल दिखने के बाद प्राइस आपका लगभग 90% चांस है कि नीचे गिरेगा ही गिरेगा। यानी ये दिलेर कैंडलस्टिक है और ये बायर्स के घर में घुस के उसको पीट सकता है और वहां से मार्केट को अपने कब्जे में कर सकता है, यानी सेलर्स के कब्जे में कर सकता है। और लगभग सेम स्ट्रेंथ इस कैंडलस्टिक का भी है, थोड़ा सा कम है, लेकिन ये भी आपको कहीं पे भी फॉर्म होता है तो उसके बाद मार्केट आपका नीचे गिरता हुआ दिख सकता है। अगर वापस से बेयरिश मार्केट है और इसके बाद फॉर्म होता है तो मार्केट आपका और भी नीचे की तरफ ही गिरेगा। तो इसका इंपॉर्टेंस कब हो जाता है? जब मार्केट आपका बुलिश हो, यानी मार्केट को दूसरे लोगों ने कब्जा कर रखा है, उसके बाद इसका इंपॉर्टेंस होता है, क्योंकि ये फॉर्म होता है और उसके बाद मार्केट को उसके ग्रिप से निकालता है और वापस से सेलर्स के ग्रिप में लाता है। तो इसका इंपॉर्टेंस जब मार्केट अपसाइड हो उस टाइम पे बन रहा है तो बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि उसके बाद हमें रिवर्सल देखने को मिलता है। और जब मार्केट ऑलरेडी नीचे है तो उस टाइम इसका इंपॉर्टेंस नहीं होता है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट सेलर्स के ग्रिप में ये बना है, मतलब मार्केट और नीचे की तरफ जा सकता है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन चारों कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को समझते हैं, बिहेवियर को समझते हैं और साइकोलॉजी को भी समझते हैं। यहाँ पे हम HDFC bank के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये चारों कैंडलस्टिक का फोटो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ये आपका स्ट्रॉन्गेस्ट है, ये आपका स्ट्रॉन्गर है, ये आपका स्ट्रॉन्ग है और ये आपका indecisive, that means to neutral candlestick pattern है। अब यहाँ पे देखिए ये आपका फर्स्ट candlestick pattern है, ये सिंगल कैंडलस्टिक है, लेकिन कभी-कभी ग्रुप ऑफ कैंडलस्टिक बन के भी इस तरह का फॉर्म होता है, वो मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा कैंडल ब्लेंडिंग टेक्निक के जरिए। तो अभी आपको सिर्फ इस चारों सिंगल candlestick pattern को आइडेंटिफाई करना है और ये आपको बहुत कम मिलेगा। जब भी आपको ये मिलेगा समझ लीजिए मार्केट आपका नीचे गिरने वाला। और देखिए यहाँ से आपका प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा था, उसके बाद सेलर्स ने मार्केट को कब्जा किया, फिर यहाँ पे बायर्स एंट्री किया, बायर्स ने एंट्री किया, उसके बाद ये अपना सेलर्स ने अपना सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रेड कैंडल फॉर्म किया। ये फॉर्म होने के बाद यहाँ पे एकदम श्योर हो गया था कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा। उसके बाद देखिए मार्केट आपका जबरदस्त नीचे की तरफ गिरा है। इससे पहले आप इसको साइकोलॉजी को समझने की कोशिश कीजिए। इससे पहले आपका प्राइस नीचे आ रहा था, लेकिन ये कैंडल फॉर्म होने के बाद जो सेलर्स थे वो डाउट में आ गए थे कि इसके बाद प्राइस नीचे गिरेगा या नहीं गिरेगा। उसके बाद जैसे ये कैंडल फॉर्म हुआ तो आपको क्या हो जाना, यहाँ पे आपको लगभग 100% श्योर हो जाना कि मार्केट आपका वापस से नीचे की तरफ गिरेगा। और उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल the way 1550 से आपका 1440 तक, यानी लगभग यहाँ पे आपका 100 पॉइंट का डाउनफॉल मूव दिखाया। और 100 पॉइंट की अगर आप बात कर लें तो ये लगभग आपका 6 से 7% के करीब हो जाता है HDFC bank में। तो ये आपका पहला कैंडलस्टिक है। इस तरीके से हम और भी कैंडलस्टिक को आइडेंटिफाई करते हैं और भी चार्ट के हम एग्जाम्पल पे आते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम TCS के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पे आपको ये दूसरा नंबर का कैंडलस्टिक दिख रहा है और ये आपको यहाँ पे तीसरा नंबर का कैंडलस्टिक दिख रहा है, यानी ये आपका सेकंड नंबर कैंडलस्टिक है और ये आपका थर्ड नंबर का कैंडलस्टिक है। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा रहा था, उसके बाद जो यहाँ पे दूसरे नंबर कैंडलस्टिक है जो भी काफी स्ट्रांग है, और मैंने आपको बताया था ये दोनों कैंडलस्टिक जब भी आपको फॉर्म हो प्राइस कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा। प्राइस बायर्स के कब्जा में था, उसके बाद ये कैंडलस्टिक आया, प्राइस को वापस से इसके कब्जे से छीना, यानी बायर्स के घर में घुसा और उसके बाद मार्केट को अपने कब्जा में लिया, सेलर्स के कब्जा में लिया। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल the way नीचे की तरफ गिरा। अब यहाँ पे ये तीसरा कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है और मैंने आपको क्या बताया था, थर्ड कैंडलस्टिक का अकेले में कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। अगर ये इंडिविजुअल फॉर्म होता है तो फिर इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इससे आगे या पहले दोनों में से किसी एक का होना चाहिए, या नहीं तो एक जबरदस्त बियरिश कैंडल होना चाहिए, इसके साथ में कोई खड़ा होना चाहिए। अकेले इसमें इतना दम नहीं है कि मार्केट को नीचे की तरफ ले जाए, इसके साथ में किसी का होना बहुत जरूरी है और वो भी स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल जो इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। उसके बाद देखिए अगला कैंडल कैसा फॉर्म हुआ है, एक स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल फॉर्म हुआ है उसके बाद देख सकते हैं इसमें स्ट्रॉन्ग रेड बॉडी है और उसके अगला भी स्ट्रॉन्ग रेड बॉडी फॉर्म हुआ है। तो जैसे ही दूसरा कैंडल फॉर्म हो गया उसके बाद हम यहाँ पे हम कंफर्म मान के चल सकते हैं कि इस कैंडल के साथ में कोई खड़ा है। अब इसके बाद प्राइस नीचे की तरफ गिर सकता है। और उसके बाद यहाँ पे भी देखिए प्राइस आपका 3840 के लेवल से ऑल the way आपका 3700 के लेवल तक गया, यानी यहाँ पे भी लगभग आपका 100 से 120 पॉइंट का गिरावट दिखा, यानी ये भी आपका लगभग 3 से 4% का यहाँ पे गिरावट दिखा दिया ये कैंडल फॉर्म होने के बाद। तो इस तरीके से आप इन सारे कैंडल स्टिक के स्ट्रेंथ को अलग-अलग ट्वीट कर सकते हैं, सारे कैंडल स्टिक के साइकोलॉजी को समझ सकते हैं। सारा कैंडल स्टिक अलग-अलग कहानी बता रहा, अलग-अलग स्ट्रेंथ दिखा रहा। मार्केट सारे कैंडल को एक जैसा ट्वीट नहीं करता, ना ही बायर्स और ना ही सेलर्स सारे कैंडल को एक जैसा ट्वीट करते हैं। सारे कैंडल के स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग उसका बिहेवियर चेंज होता है, उसको ट्वीट किया जाता है मार्केट में। तो उसके बाद यहाँ पे हम कुछ और एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप वापस से हम टीसीएस के चार्ट पे ही आ रहे हैं। अब देखिए ये जो आपको फोर्थ कैंडल है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब फोर्थ कैंडल को मैंने क्या बोला था, ये आपका न्यूट्रल कैंडल है, ये बायर्स और सेलर्स के बीच में जो फाइट चलते रहता उसको सुलझाने का काम करता है। यानी ये कैंडल फॉर्म होने के बाद अगर इसके हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला तो that means to वापस से बायर्स खड़ा हो गए और वापस से प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन ये कैंडल फॉर्म होने के बाद अगर इसका लो ब्रेक हुआ तो that means to यहाँ पे वापस से सेलर्स एक्टिव हो गए और प्राइस आपका कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा। तो ये कैंडल फॉर्म होने के बाद आपको इस कैंडल का हाई और लो मार्क कर लेना, जिधर भी पहले ब्रेकआउट दे नीचे की तरफ लेवल ब्रेक हो मतलब सेलर्स हावी हो गए इसके बाद और प्राइस नीचे की तरफ जाएगा, ऊपर निकला है मतलब बायर्स हावी हुए और, और प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। लेकिन कई बार क्या होता है, ये कैंडल फॉर्म होने के बाद प्राइस आपका एक रेंज पकड़ लेता है जब तक कि हमें कोई मेजर ब्रेकआउट देखने को ना मिले। अब यहाँ पे देखिए वही केस हुआ है, प्राइस आपका नीचे की तरफ इसके लेवल को ब्रेक किया मतलब प्राइस नीचे जाएगा और यहाँ से देख सकते हैं ऑल the way आपका लगभग सेवेंटी थर्टी सेवन सिक्सटी के लेवल से ये आपका थर्टी सिक्स एटी के लेवल तक गया है, यानी यहाँ से भी लगभग आपका सत्तर से अस्सी पॉइंट का गिरावट दिखा दे, यानी 2 से 3% का यहाँ पे भी हमें गिरावट देखने को मिला है। उसके बाद प्राइस आपका वापस से ऊपर की तरफ निकला है, फिर आपका प्राइस एक रेंज पकड़ लिया है और उसी रेंज के बीच में मूव कर रहा है। अब यहाँ पे आपको ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फैब को यहाँ पे एक रेड कैंडल फॉर्म हुआ, फिर प्राइस को ड्रैग करके नीचे की तरफ ले गया, फिर प्राइस आपका और नीचे की तरफ ही गिरा। तो इस तरीके से आप इन चारों कैंडलस्टिक के बिहेवियर को समझ सकते हैं। अब देखिए ये आपका तीसरा कैंडलस्टिक है और यहाँ पे भी ये आपका थर्ड टाइप ऑफ कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है। और मैंने आपको क्या बोला था, तीसरा कैंडल का सिंगल में कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, प्राइस ऊपर जा रहा है, इसके बाद ये तीसरा कैंडल फॉर्म किया, उसके बाद देखिए प्राइस नीचे गया लेकिन वापस से रिवर्सल बना दी, यानी आपका ये एक तरह का थोड़ा बहुत पॉजिटिव कैंडल बनाया, फिर आपका न्यूट्रल कैंडल बन गया। मतलब ये कैंडलस्टिक के बेसिस पे यहाँ पे हम सेल डिसीजंस नहीं ले सकते। अगर सेल डिसीजंस लेते हैं तो यहाँ पे ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करके बता देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सारा कुछ ड्राइंग्स क्लियर हो गया, ये कैंडल फॉर्म हुआ है। उसके बाद प्राइस नीचे जाना चाहिए था, प्राइस नीचे गया, लेकिन नीचे से क्या हुआ, प्राइस ऊपर आ गया। मैंने पहले ही बोला था अगर ये सिंगल कैंडलस्टिक फॉर्म होता है, तीसरा वाला जिसको हमने गीदड़ के कैटेगरी में रखा था, इसके झुंड में होना जरूरी है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सारा कुछ क्लियर हो गया। अब ये कैंडलस्टिक यहाँ पे सिंगल बना था, मैंने क्या बोला था, ये सिंगल कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ है, इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, इसलिए थर्ड कैंडलस्टिक को हमने गीदड़ कैटेगरी में रखा, मतलब इसका ग्रुप में होना जरूरी है, एक या एक से ज़्यादा कैंडलस्टिक का यहाँ पे होना जरूरी है। नहीं मिला है, उसके बाद देखिए प्राइस नीचे तो गया है, लेकिन नीचे से प्राइस आपका वापस ऊपर की तरफ आ गया, यानी कैंडल का कलर रेड है लेकिन ये स्लाइटली हमें पॉजिटिव हिंट दे रहा है, ये दिखा रहा है कि बायर्स का दबदबा ज़्यादा है और प्राइस आपका इसके क्लोजिंग के पास ही आ गया। और उसके बाद वापस से आपका न्यूट्रल कैंडल फॉर्म हो गया, यानी मार्केट गिरा है लेकिन मार्केट टोटली कंफ्यूज है, कोई एक सिंगल डायरेक्शन नहीं पकड़ा है। तो इस तरीके से आप इन सारे कैंडल के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और कौन से कैंडल के बेसिस पे आपको सेल साइड की तरफ जाना है और कौन से कैंडल के बेसिस पे आपको कोई डिसीजंस नहीं लेना, वो यहाँ पे आपको एकदम क्लियर कट समझ में आ गया होगा। इस कैंडल के बेसिस पे कोई डिसीजन नहीं ले सकते हैं, इसके आगे पीछे कौन सा कैंडल फॉर्म होता है उसके बेसिस पे हम डिसीजन लेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले एग्जांपल बताया था, वापस से आप टीसीएस के एग्जांपल पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपका ये जो थर्ड नंबर का कैंडल है यहाँ पे फॉर्म हुआ था। उसके बाद देखिए अगला रेड कैंडल बना था। तो यहाँ पे हमने एक और एग्जाम्पल देखा था, यहाँ पे देखिए ये आपका तीसरा कैंडल स्टिक बना है और उसके बाद आपका एक बियरिश कैंडल बना जिसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है। तो उसके बाद यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और उसके बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ रिएक्ट किया। तो ये दो ग्रुप में जब बन जाएगा तब हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। इस कैंडल पे अकेले हम बिलीव नहीं करेंगे क्योंकि इसमें उतना स्ट्रेंथ नहीं है कि प्राइस को नीचे की तरफ ले जाएगा। और ये कैंडलस्टिक के बेसिस पे ट्रेड करे हुए तो आप ट्रैप में फंस सकते हो, ट्रैप में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो इस तरीके से आप इन चारों कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को देख के उसके बेसिस पे डिसीजन ले सकते हो। सो that's all friends, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपका प्रॉपर आंसर किया जाएगा और आपके कमेंट का हमें इंतजार भी रहेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेटिव कॉन्टेंट को लेके। जय हिंद।